दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आज हम बात करेंगे टमाटर की। टमाटर में क्या होता है, टमाटर हमारी स्किन के लिए किस तरीके से बेनिफिट्स देता है, यानी कि फ़ायदा देता है। अगर हम टमाटर की बात करें तो ये टमाटर है देसी, जो कि गोल और हल्के पीले और ऑरेंज कलर में होता है। और देसी टमाटर आपकी फूड रेसिपी के लिए तो लाजवाब स्वाद देता ही है, साथ ही साथ ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही कमाल का होता है, क्योंकि टमाटर में जो गुण पाए जाते हैं, इसमें पाए जाते हैं भरपूर मात्रा में vitamins, vitamin C, A, B. और ये जो टमाटर होते हैं, यानी कि इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, जो कि आपकी स्किन को टाइटन, वाइटन, ब्राइटन करता है, साथ ही साथ आपकी स्किन के डेड सेल्स को रिमूव करता है। टमाटर का जो जूस होता है, अगर आप उसको अप्लाई करते हैं अपनी स्किन में तो आपको विजिबल रिजल्ट्स नज़र आएंगे अपनी स्किन में। अगर आपकी स्किन में दाग धब्बे हैं वो भी आपको फेडअप होते नज़र आएंगे। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा यूथफुल लगेगी। अगर आप बहुत ज़्यादा फाइन लाइंस, एजिंग लाइंस या झुर्रियों से परेशान हैं, उनकी समस्या भी यहाँ पे दूर होती नज़र आएगी सिर्फ टमाटर का इस्तेमाल करने से। तो आइए जानते हैं इस टमाटर को हम किस तरीके से इस्तेमाल करें अपने फेस पे कि हमें इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिले और साथ ही साथ नेचुरल तरीके से मिले और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। ये ऑल स्किन टाइप से कोई भी इसको इस्तेमाल कर सकता है, चाहे लड़के इस्तेमाल करें या फिर लड़कियां। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो उसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक एंड शेयर कीजिएगा। चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, बेल आइकन के साथ, ताकि कोई भी अपडेट या नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेमेडी को। सो, इसके लिए आपको लेना है यहाँ पे एक बोल और उसके बाद आपको इसमें ऐड करना है मुल्तानी मिट्टी और साथ में हल्दी। तो मैं यहाँ पे दोनों एक साथ ही मिक्स कर रही हूँ, यानी कि मुल्तानी मिट्टी प्लस हल्दी पाउडर वन स्पून। आपके पास अगर ये दोनों कॉम्बिनेशन नहीं है तो आप इसको इंडिविजुअल भी इस्तेमाल में ऐड करना है रोज़ वाटर। रोज़ वाटर एक ऐसा क्लींजर है, एक ऐसा आ, मतलब ये क्लींस करता है आपकी स्किन को। रोज़ वाटर आप किसी भी पैक में इस्तेमाल करते हैं तो आपको अलग से क्लींजिंग करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती है। रोज़ वाटर किसी भी मौसम में इस्तेमाल करते हैं, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। रोज़ वाटर जो होता है वो आपकी स्किन को ग्लो लाने का काम करता है, साथ ही साथ लंबे समय तक आपको फ्रेश रखता है। और फ्रेगनेंस तो इसकी ऐसी होती है कि आप सभी जानते हैं, कमाल की इसकी फ्रेगनेंस होती है जो कि आपको लंबे समय तक ताज़ा फील कराता है। सो आपको दो चम्मच के करीब रोज़ वाटर इसमें ऐड करना है।
और इसको अच्छे से आपको यहाँ पे मिक्स कर लेना है इस तरीके से। तो रोज़ वाटर इसमें कम लग रहा है तो हम इसमें दो चम्मच और ऐड करेंगे। तो हमने कर लिया दो चम्मच और ऐड इसमें और इसको अच्छे से मिक्स करके एक पतला सा पेस्ट इसका रेडी कर देंगे। सो दोस्तों, हमारा ये पैक बन के रेडी हो गया है। रोज़ वाटर प्लस मुल्तानी मिट्टी प्लस टर्मरिक। हल्दी जो होती है वो एंटीसेप्टिक का काम करती है, आप सभी को पता है। छोटे मोटे दानों को तो वो चुटकियों में दूर कर देती है, इसके अलावा वो आपकी सुंदरता को निखारने में भी बहुत ही अच्छी होती है। मुल्तानी मिट्टी आपके स्किन से एक्स्ट्रा ऑयल को डिसॉल्व करती है और ये आपकी स्किन को टाइट भी बनाती है और बेहद ही ज़्यादा खूबसूरत बनाती है। ये आपकी स्किन टेक्सचर को स्मूथ करती है, सॉफ्ट करती है और मुल्तानी मिट्टी कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। तो आपको इसे अप्लाई कैसे करना है, तो जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में कहा कि आपको ये पैक है वो कंप्लीट करना है टमाटर से, तो आपको लेना है आधा टमाटर यहाँ पे। सो हाफ टमाटर हम ले लेंगे। अब देखिए इसको इस्तेमाल कैसे करना है अपने फेस पे। आप चाहें तो आप इसको अपने हाथों की स्किन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को हाथों में भी झुर्रियों की समस्या होती है, दाग धब्बे की समस्या होती है, डल स्किन की समस्या होती है, या फिर बहुत लोगों की स्किन हाथों की और फेस की अपेक्षा ज़्यादा डार्क होती है, तो उसको किस तरीके से आप दूर कर सकते हैं, क्योंकि टमाटर जो है वो आपके किसी भी तरह के टैनिंग हो या दाग धब्बे हो वो सभी को दूर करता है और आपकी स्किन को एक ग्लोनेस से भर देता है। आपकी स्किन टेक्सचर को बहुत ज़्यादा स्मूथ करता है, लाइट करता है और आपकी रंगत को बहुत ही ज़्यादा फेयर करता है। सो इसको इस्तेमाल कैसे करना है, तो आपको क्या करना है इसको, तो मैं यहाँ पे एज अ हैंड मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है। सबसे पहले आपको टमाटर को अपने हाथों में इस तरीके से अप्लाई कर लेना है। पूरे हाथ में आपको, यानी कि जो नीचे का हिस्सा है उसे नीचे से लेके ऊपर अच्छे से इसे रब करना है इस तरीके से। कम से कम पाँच मिनट तक आपको इस तरीके से मसाज करनी है इसकी सर्कुलर मोशन में। मसाज करने के दस मिनट तक, यानी मसाज करने के बाद दस मिनट तक आपको इसे ऐसे ही छोड़ के रखना है।
तो 10 मिनट तक इसको ऐसे ही छोड़ के रखना है, ड्राई होने देना है एंड इसके बाद आपको इसे नॉर्मल पानी से यहाँ पे वॉश कर लेना है या फिर आप हल्के गुनगुने पानी से भी इसे वॉश कर सकते हैं। सो, मैंने यहाँ पे अपने हैंड को वॉश कर लिया है। अब आपको इस पैक को कैसे अप्लाई करना है ये देखिए। तो आपको अगेन से ये टमाटर ले लेना है और वन स्पून के करीब इस जो हमारा मुल्तानी मिट्टी प्लस हल्दी का जो पैक है उसको इस टमाटर के ऊपर डाल लेना है इस तरीके से और इसे अच्छे से यहाँ पे स्प्रेड कर देना है ऐसे। तो इस तरीके से इसे हम डाल देंगे और बस इसी को हमें, यानी कि हमें टमाटर का रस मिलना चाहिए साथ साथ। आप चाहें तो इसमें टमाटर का रस ऐड करके भी इसे बना सकते हैं या इस तरीके से अगर आप इसे अप्लाई करेंगे तो आपको टमाटर का सारा बेनिफिट मिलेगा आपके स्किन पे। तो इसे आपको इस तरीके से लगा लेना है। पहले आपको नीचे से ऊपर हिस्से में इस तरीके से अप्लाई करना है स्किन में, या फिर हाथों में अप्लाई कर रहे हो तो भी ऐसे करिए। जब ये अच्छे से आपको लग जाए आपकी स्किन में पूरी तरीके से तो आपको इसे अगेन से मसाज करना स्टार्ट कर देना है इस तरीके से। सो सर्कुलर मोशन में मसाज कीजिए, नीचे से ऊपर इस मसाज कीजिए, यानी कि अपवर्ड मोशन में इस तरीके से। इस तरीके से मसाज करेंगे तो आप बहुत ही बढ़िया अपने फेस पे रिजल्ट देखने को आपको मिलेगा। आपकी स्किन गोरी तो होगी ही, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड स्मूथ भी हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको करना है। हफ्ते में दो ही बार आपको इसको इस्तेमाल करना है बेहतर रिजल्ट्स पाने के लिए। ये बिल्कुल देसी घरेलू आपको नुस्खा मैं बता रही हूँ अपनी स्किन को बहुत जल्दी लाइटन करने के लिए, वाइटन करने के लिए, ब्राइट करने के लिए। झुर्रियाँ हैं, दाग धब्बे हैं, jhayiyan हैं, सभी को ये पैक दूर कर देगा पूरी तरीके से। सो इस तरीके से अप्लाई करने के बाद आपको इसे छोड़ देना है कम से कम आधे घंटे के लिए कि ये पैक अच्छे से यहाँ पे ड्राई हो जाए, यानी कि सूख जाए। उसके बाद आपको इसे नॉर्मल पानी से वॉश करने के बाद आपको अपने फेस को यहाँ पे अच्छे से मॉइस्ट कर लेना है। कोई भी नरिशिंग क्रीम या फिर मॉइस्चराइज़र अप्लाई करके।
ताकि आपकी स्किन में स्मूथनेस जो है वो बरकरार रहे और आपकी स्किन यहाँ पे ड्राई ना हो। देखा दोस्तों, एक टमाटर हमारी स्किन को कितने सारे गुणों से भर सकता है, कितनी सारी हमारी स्किन की जो प्रॉब्लम्स है उसको रिजॉल्व कर सकता है, हमारी स्किन को टाइटन भी बना सकता है, झुर्रियों को भी दूर कर सकता है, झाइयों के लिए भी अच्छा होता है, एक्ने के लिए अच्छा होता है, पिंपल के लिए अच्छा होता है। इसके अलावा ये आपकी स्किन को टाइट भी करता है और साथ ही साथ आपकी स्किन से जुड़ी जितनी भी प्रॉब्लम्स है उनको रिड्यूस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आपकी स्किन को यूथफुल बनाता है, young बनाता है, बढ़ती उम्र को रोकने का भी ये बहुत ही अच्छा सा तरीका है। अगर आप टमाटर के रस का इस तरीके से या फिर टमाटर का इस्तेमाल इस तरीके से करते हैं। सो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर से मिलते हैं एक और इसी तरह की हेल्दी एंड ब्यूटी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, have a good day, bye bye.